ये चुनाव कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, पूरे सतर्कता इसमें बरतने की आवश्यकता है। चुनाव आयोग के निर्देशों को पालन करना है और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि कोई भी मशीन आपको गड़बड़ी होती है तो सेक्टर बिल्कुल आप फ़ोन करेंगे और बहुत कम समय में वह आपको उपलब्ध कराएंगे। BHARAT SIR BIOLOGY YouTube channel के चुनाव संबंधी वीडियो में आप सभी मतदान अधिकारी और पीठासीन अधिकारी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार का चुनाव यानी बिहार पंचायत निर्वाचन 2021 ईवीएम और मतपत्र एवं मतपेटिका दोनों से एक साथ हो रहे हैं। पीठासीन पदाधिकारी के रूप में यह निर्वाचन आपके लिए एक अनूठा अनुभव प्रदान करने वाला है, क्योंकि संभवतः प्रथम बार एक साथ परंपरागत मतपत्र मतपेटिका बैलेट बॉक्स एंड बैलेट प्रक्रिया के साथ साथ ईवीएम का प्रयोग चुनाव में हो रहा है। अतएव आपके स्तर से, इसलिए आपके स्तर से विशेष सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। चुनाव आयोग के द्वारा ग्राम पंचायत सदस्य यानी वार्ड मेंबर, ग्राम पंचायत मुखिया, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य, ये चार पद का चुनाव ईवीएम से कराने का निर्णय लिया गया है, जबकि पंच और सरपंच के पद का मतदान मतपत्र यानी बैलेट और मतपेटिका बैलेट बॉक्स से कराने का निर्णय लिया गया है। तो निश्चित रूप से यदि आप मतदान अधिकारी या पीठासीन अधिकारी के रूप में इस वीडियो का अवलोकन कर रहे हैं तो आपके लिए यह महत्वपूर्ण है कि आपके मतदान केंद्र पे कम से कम चार ईसीयू कंट्रोल यूनिट नियंत्रण इकाई आपको अवश्य मिलेंगे। हाँ, बैलेट यूनिट जिसको हम मतदान इकाई कहते हैं, उसका, उसकी जो संख्या है वो उम्मीदवारों की संख्या पर निर्भर करती है। यदि अधिकतम प्रत्येक ये जो ईवीएम से होना है उसके लिए अगर प्रत्येक पद के लिए अगर उम्मीदवारों की संख्या 16 तक है तो एक एक बीयू यानी चार बीयू आपको मिलेंगे। तो कम से कम चार सीयू और चार बीयू आपको मिलेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि चुनाव के दिन यानी चुनाव के पूर्व चार घंटे पूर्व आपको ये EVM PCCP patrolling cum collecting party के द्वारा पीठासीन पदाधिकारी को हस्तगत कराई जाती है, आपको दी जाती है।
और जैसे ही आप लेते हैं तो उसको एक चेक करते हैं, खास करके उसके कंट्रोल यूनिट को, CU को आप चेक करके उसमें बैटरी की स्थिति, कैंडिडेट सेट है कितनी संख्या वो है और टाइमिंग, इसका आप अवलोकन अवश्य कर लेते हैं। चलिए हम बात करते हैं कि जब आप मतदान के पूर्व मॉक पोल कराते हैं, चार BU आपको मिलेंगे और चार CU, और आपको पता होनी चाहिए कि वायर जो होता है वह बैलेट यूनिट में होता है और वह पाँच मीटर लेंथ का होता है। तो उस पाँच मीटर लेंथ के केबल को आपको CU के कनेक्ट, उस कनेक्टर को CU के सॉकेट में सेट करना है। लाल की तरफ से लाल और काले की तरफ काला, इस तरह से ऐसे लेकर के हम CU के सॉकेट में उस कनेक्टर को फिट करते हैं। तो वैसी स्थिति में चार BU आपको मिलेंगे। आप प्रत्येक अलग-अलग ग्राम पंचायत सदस्य के लिए अलग BU CU मिलेंगे, ग्राम पंचायत मुखिया के लिए अलग BU CU मिलेंगे, पंचायत समिति सदस्य के लिए अलग BU CU मिलेंगे और जिला परिषद सदस्य के लिए अलग। हम बात करते हैं कि आप जैसे ही 90 मिनट पहले मॉक पोल कराना है तो EVM के टेस्ट के लिए आपको मॉक पोल कराना है तो सबसे पहले आप मशीन की जांच करते हैं। उस जांच के क्रम में भी कुछ आपके साथ दिक्कतें आएंगी, कंट्रोल यूनिट में कुछ परेशानी हो सकती है। ऐसे अब तक जो चुनाव प्रक्रिया, जो अब तक जो चुनाव हुए हैं, इसमें बहुत कम ऐसे समस्याएं आई हैं, क्योंकि कमीशनिंग के दौरान मशीन को पूरी तरह से जांच पड़ताल करके कमीशन किया जाता है। फिर भी अगर आपको कोई परेशानी होती है तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको सेक्टर पदाधिकारी के पास वो मशीन होते हैं और बहुत बिल्कुल बहुत कम समय में आपको उपलब्ध करा दी जाएगी, इसलिए घबराने की बात नहीं है। चलिए हम बात करते हैं मॉक पोल को दरमियान या वास्तविक मतदान के दरमियान आपको अगर किसी तरह की मशीन में एरर की समस्या अगर आती है तो आप उस एरर को अपने स्तर से कहाँ तक डिटेक्ट करके ठीक कर सकते हैं, और जब आपके स्तर से ठीक होने वाला नहीं है वैसी स्थिति में मशीन का बदलाव होगा। तो इस बार आपको पता है कि M2 model से EVM से चुनाव हो रहे हैं और M2 model में चौंसठ कैंडिडेट तक का इलेक्शन हो सकता है, यानी चार BU एक CU में लग सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि एरर संबंधी कुछ हमें जानकारियां होनी चाहिए और जो आपके स्तर से मतदान अधिकारी और पीठासीन अधिकारी के स्तर से ठीक होते हैं तो हम उन एरर को ध्यान दें। तो देखिए कौन-कौन से एरर हो सकते हैं। Link error one, press error one, error invalid, CU error and BU one error, BU two error, यही एरर हो सकते हैं। कौन कौन error? Link error one, press error one, Error, invalid, CU error and B U one error. ये एरर होता क्या है, तो इसकी समझ अगर आपको हो जाएगी तो आप अपने स्तर से तुरंत उसका समाधान निकाल सकते हैं। चलिए, पहला एरर है Link Error 1। ये Link Error 1 क्या होता है, ये कहाँ दिखाया जाएगा, ये Link Error कहाँ दिखेगा? तो जैसे ही बीयू को आप सीयू के सॉकेट में डालते हैं, फिट करते हैं, तो उसके जैसा कि कंट्रोल यूनिट के चार भाग है, सबसे ऊपर इसका डिस्प्ले सेक्शन है, दो नंबर में कैंडिडेट सेट सेक्शन है, तीन नंबर में रिजल्ट सेक्शन है और चार नंबर में बैलेट सेक्शन है। तो आपको डिस्प्ले सेक्शन प्रदर्शन पट पे ये दिखाई देगा। यदि लगाने के बाद Link Error या मॉक पोल के दरमियान Link Error लिखता है डिस्प्ले यूनिट पे, तो आप क्या करेंगे? तो यह स्पष्ट रूप से समझ ले कि यह दो स्थितियों में होता है। Link Error फ्रेंड दो स्थितियों में होता है। पहला स्थिति क्या होगा? तो पहला स्थिति है कनेक्शन ढीला, यानी बीयू के कनेक्टर को आप सीयू के सॉकेट में लगाने में आपका कनेक्टर ढीला हो गया हो, या इंटरकनेक्टिंग केबल गायब हो गया हो, निकल गया हो, या वो खींचा गया हो। यानी कहने पहली स्थिति के कारण जो है Link Error 1 का पहली स्थिति है कि कनेक्शन ढीला है। तो इसका निदान क्या करेंगे? सीयू को सबसे पहले स्विच ऑफ करेंगे, कनेक्टर को निकालकर और सॉकेट में सही ढंग से लगाकर स्विच ऑन करेंगे तो यह एरर आपका ठीक हो जाएगा। अगर कनेक्शन ढीला के कारण यदि है तो क्या करेंगे, स्विच ऑफ करेंगे, इंटरकनेक्टर को आप निकालेंगे और फिर रेड को ब्लैक को ब्लैक की तरफ, रेड को रेड करके और सॉकेट में इस तरह से आप लैच को पकड़ के इंजेक्ट करेंगे और ऑन करेंगे। हो सकता है कि इससे समस्या ठीक हो जाए। दूसरी स्थिति Link Error 1 में दूसरी स्थिति किस कारणों से है? बीयू में स्लाइड स्विच की स्थिति एक बीयू की स्थिति में 1 पर, जबकि दो बीयू की स्थिति में पहला 1 पर और दूसरा 2 पर होने की स्थिति में Link Error जो दूसरी स्थिति क्या हो सकती है, क्यों? तो यदि आपके मतदान केंद्र पे किसी उम्मीदवार के लिए दो बैलेट यूनिट है तो पहला बैलेट यूनिट के स्लाइड विंडो पे देखना जरूरी है रिसीव करते समय कि क्या एक पर है, और जो दूसरा, दूसरा जो बैलेट यूनिट है उसके स्लाइड को विंडो में देखेंगे कि क्या उस पर दो है अंकित। अगर भूलवश यह गड़बड़ी है तो वैसी स्थिति में बीयू को बदला जाएगा, क्योंकि आप उसे खोल नहीं सकते हैं एज ए मतदान अधिकारी, एज ए पीठासीन पदाधिकारी।
तो पहली स्थिति है कि कनेक्शन ढीला होने की स्थिति में Link Error 1 है जो आप खुद से है, और दूसरी स्थिति क्या है कि बीयू बैलेट यूनिट के स्लाइड विंडो में पहला अगर एक पर अगर एक ही बीयू है तो उसमें यह देखना है कि लेते समय कि एक विंडो स्लाइड विंडो में एक दिख रहा है कि नहीं, एक है। दो की स्थिति में पहला एक पर और दूसरा दो पे होने चाहिए, अगर नहीं है तो वैसी स्थिति में भी करेक्ट कनेक्ट Link Error 1 आएगा। आइए दूसरा Error कौन, press error 1। Press error 1 किस स्थिति में आता है? तो यह ध्यान देने की बात है कि बैलेट यूनिट में किसी अभ्यर्थी का बटन दबा हुआ है या जाम है। Press Error 1 किन स्थिति में आएगा? तो बैलेट यूनिट का यदि कोई बटन जाम है या दबा है तो इसका निदान क्या है? तो आप पोलिंग एजेंट मतदान अभिकर्ता के समक्ष उस बैलेट यूनिट को हल्का हिलाएंगे और पुश करके देखेंगे और यह देखेंगे एक एक बटन को चेक करके और वह आपको ठीक हो जाएगा। ये Press Error 1 की स्थिति में, यानी बैलेट यूनिट में कोई अभ्यर्थी का बटन दबा हुआ है, फंसा हुआ है या जाम है, तो आपको मतदान अभिकर्ता के सामने उसको हिला करके, ढीला करके, करके आप उसको देख लेंगे, वो ठीक हो जाएगा। आइए, सिर्फ Error दिखाता है, कंट्रोल यूनिट में Error दिखाता है, तो Error दर्शाता है कि CU उपयोग के योग्य नहीं है। आपको तुरंत सेक्टर को कहना है और सेक्टर आपको तुरंत चेंज कर देंगे। Invalid, Invalid दिखाता है प्रदर्शन पट पे, डिस्प्ले सेक्शन पे Invalid लिखता है। Invalid दर्शाता है कि CU का बटन क्रम से बाहर दबाया गया है। यानी Invalid किस स्थिति में हो सकता है? जैसे आपने मॉक पोल किया, आपने क्लोज नहीं किया। जैसा कि आपको पता है कि क्लोज के लिए सीआरसी प्रक्रिया है। पहले मॉक पोल के बाद अगर हमको मशीन को तैयार करना है तो उसको हमको सीआरसी प्रक्रिया है। First C for close, then R result और then C for clear. तो आपने क्लोज बटन को नहीं दाबा, मॉक पोल सभी अभ्यर्थी को आपने एक एक मत दे दिया और एक के बाद रिजल्ट को दाबा, तो आपको क्या दिखाएगा? Invalid, क्योंकि आपने सही क्रम में बटन को नहीं दबाया कंट्रोल। सबसे पहले क्रम क्या है? क्लोज को दाबना है, close, then you will push result and after result you will be clear. तो क्लोज रिजल्ट क्लियर, अगर इस सीक्वेंस पे आप दबाएंगे तो सही। अगर आपने मान लीजिए कि क्लोज दाबा, और रिजल्ट है नहीं दबा, क्लियर को दाबेंगे तो Invalid लिखेगा। आपने क्लोज को नहीं दबा, सीधे रिजल्ट को दाब दिया तो भी Invalid लिखेगा। तो इस तरह से ये दिखाता है कि आप CU के बटन को एक सीक्वेंस में किस क्रम में दबाना है, उस प्रक्रिया को आप नहीं कर रहे हैं। तो फिर आपको आगे या एक स्टेप आगे, पीछे या आगे जाने पर संभवतः यह ठीक हो जाता है। CU error, control unit error अगर आता है, दर्शाता है कि CU को बदल दिया जाए। BU error, BU one error दर्शाता है कि BU one को बदल दीजिए। BU two error दर्शाता है कि बैलेट यूनिट सेकेंड को बदल दीजिए। इस तरह से जैसे ही आप कंट्रोल यूनिट को आप ऑन करते हैं तो ओके, कंट्रोल यूनिट का क्रम संख्या, कैंडिडेट की संख्या, टाइम, डेट के बाद आपको बैटरी की स्थिति बताता है। अगर बैटरी हाई है तो अच्छा है, मीडियम है तो भी चुनाव हो सकता, यदि लो है तो ऐसी स्थिति में वो उससे चुनाव नहीं होंगे। तो इस तरह से ये जो सामान्य में Link Error 1 है और Press Error 1 है, Error है, Invalid है, CU Error है, BU one error है, ये <coughs> यदि आप समझते हैं फ्रेंड तो आपको परेशानी नहीं होगी। और ये चुनाव कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, पूरे सतर्कता इसमें बरतने की आवश्यकता है। चुनाव आयोग के निर्देशों को पालन करना है और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि कोई भी मशीन आप गड़बड़ी होती है तो सेक्टर बिल्कुल आप फ़ोन करेंगे और बहुत कम समय में वह आपको उपलब्ध कराएंगे। तो बिल्कुल मुझे विश्वास है कि ये जो छोटी-छोटी सी जो समस्याएं हैं और EVM से संबंधित है, जो आपके स्तर से उसको सॉल्व किया जाना है, आप उसके केबल को चेक करके और कनेक्ट करना है, एक बहुत साधारण सी बात है लेकिन महत्वपूर्ण बात है कि हम सही से उसको कनेक्ट करें। और मुझे विश्वास है कि अब Link Error हो या Press Error 1 हो या Invalid हो, इन स्थितियों में आप अपने स्तर से उसको ठीक कर, कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो आप प्यारा सा लाइक अवश्य दे देंगे।